आधा काम आपको करना, आधा काम मैं करूंगा, ठीक है। आधी चीजें बता दी ना, आधा काम आप करना, आधा मैं करूंगा। Practical organic chemistry पहला है, टेस्ट हम देखते हैं इसमें, है ना। अनसेचुरेशन के टेस्ट हैं, ब्रोमीन और ब्रोमीन वाटर, ये अल्कीन में मैंने बता दी है। बेयर्स रिएजेंट भी पाई बॉन्ड ब्रेक करता है OH OH से, ठीक है। तो ब्रोमीन, ब्रोमीन वाटर टेस्ट ये हो चुका है, या फटाफट लिख दूं, चलो अब जितने देर बोलूंगा उतनी देर में तो लिख ही दूंगा, ठीक है। ब्रोमीन हो गया या ब्रोमीन वाटर हो गया, आप इनमें से कोई भी टेस्ट यूज कर लो। अगर ब्रोमीन लेते हो तो ऐसा दिखेगा, ब्रोमीन वाटर लेते तो ऐसा, और दोनों ही टेस्ट है, ठीक है, दोनों ही टेस्ट है अनसेचुरेशन के, क्योंकि ब्रोमीन का जो रेडिश ऑरेंज कलर है वो चेंज कर देता है, कलरलेस कर देता है, ठीक है। बेयर्स टेस्ट में भी पर्पल कलर होता है KMnO4 का, ठीक है। बेयर्स रिएजेंट में जो KMnO4 का पर्पल कलर होता है वो कलरलेस कर देता है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं, अगर आप लिख लो तो बताओ, अगर लिख लोगे तो मैं कुछ चीजें छोड़ सकता हूं जो मैंने अंदर बता रखी है, अंदर जो बता रखी है ना। Can test की बात करें सेरिक अमोनियम नाइट्रेट की, तो एल्कोहल की रिएक्शन है ये, NH4 whole twice CE NO3 whole six. दो मोल एल्कोहल के साथ अगर मैं रिएक्शन करवाऊंगा तो आप दो मोल NH4 NO3 निकाल दो यहां से, ठीक है। तो ROH बचेगा होल ट्वाइस CE और NO3 बचेगा चार, छह में से दो NH4 NO3 चले गए, और ये होता है रेड या पिंक कलर, एल्कोहल का टेस्ट है ये, सेरिक अमोनियम नाइट्रेट, ठीक है। कार्बालामीन टेस्ट मैं बता चुका हूं आपको, ठीक है। कार्बालामीन टेस्ट आइसोसाइनेट टेस्ट होता है, RNH2 से RNC बनता है, बैड स्मेल आती है, ठीक है। हेलोफॉर्म टेस्ट मैं बता चुका हूं, ठीक है। ये मैंने इसलिए एक साथ लिख दी है ना कि आप जब पीडीएफ देखोगे ना तो एक साथ जब ये देख रहे होगे ना टेस्ट तो एक साथ रिवाइज कर लेना, तो ये आप लिख लेना, ठीक है। ये आपका काम है, आप ये लिख लेना फटाफट फटाफट। हेलोफॉर्म हो गया, हिंसबर्ग हो गया, लुकास हो गया, ठीक है। FeCl3 test हो गया फिनॉल का, वॉयलेट कलर बनाया था अपन ने, है ना। थैलिन डाई टेस्ट हो गया, मैंने आपको फिनोफ्थलीन बनाया था ना, वही है phthalein dye test. DNP test हो गया, कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शंस कराई थी अपन ने, ठीक। टॉलेंस टेस्ट हो चुका है, फेलिंग टेस्ट हो चुका है, ठीक। ये सारे रिएक्शन हो चुके हैं काफी, जो नहीं हुई है वो देख लेता हूं मैं बस। Azo dye test, Victor Meyer test, terminal alkyne का टेस्ट, ठीक है, फिनॉल और इसका टेस्ट। चलो बायोमोलिक्यूल के टेस्ट नहीं हुए, ये देख लेते हैं, बाकी अंदर वाले हो चुके हैं। बायोमोलिक्यूल के टेस्ट की बात करें तो आप ध्यान से देखो जरा, मैं आपको बता रहा हूं पहले टेस्ट ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, छोटे छोटे से दो तीन टेस्ट है। कार्बोहाइड्रेट के टेस्ट के बारे में बात करें तो अल्फा नेफ्थॉल का पांच परसेंट सॉल्यूशन होता है। अल्फा नेफ्थॉल क्या होता है? ऐसा इसको बोलते हैं अल्फा नेफ्थॉल, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट इसमें डालते हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट इसमें डालते हैं तो होता क्या है, अल्फा नेफ्थॉल EtOH के साथ कार्बोहाइड्रेट इसमें डालते हैं तो पर्पल रिंग बनने लगती है इस तरीके से। देखो जैसे हमने कार्बोहाइड्रेट डाला पर्पल रिंग बनती है जंक्शन पे, ठीक है। तो मोनो वाला फास्ट रिएक्शन देगा तो मोनो है, जल्दी पर्पल रिंग बन जाए तो मोनो है, और देर में बने तो स्लो है, ठीक है। तो वो डाइसैकेराइड है, जल्दी बन जाता है तो मोनो और देर में बनता है तो डाइसैकेराइड। अगला देखो जरा, ये मॉलिस टेस्ट होता है कार्बोहाइड्रेट के लिए। सेलिवनॉफ टेस्ट होता है कीटोस के लिए, ठीक है। और ये परफॉर्म किया जाता है जब सैंपल पॉजिटिव टेस्ट देता है बेनेडिक्ट या फिर Fehling. Fehling Benedict same type का, बस सॉल्ट अलग होता है, ठीक। सेलिवनॉफ रिएजेंट डालते हैं, सेलिवनॉफ रिएजेंट क्या होता है, रिसोर्सिनॉल, इसको बोलते हैं सेलिवनॉफ रिएजेंट, ठीक है। ये है रेसोर्सिनॉल, ये सेलिवनॉफ रिएजेंट होता है, ठीक है। दो मिनट तक बॉइल किया, अपीयरेंस रेड से ऑरेंज हो गई तो इंडिकेट ये बताता है कि फ्रक्टोज है। अगर कोई कलर नहीं आया दो मिनट तक, पांच मिनट तक और बॉइल करेंगे, अगर हल्का ऑरेंज या कोई कलर नहीं आया तो ग्लूकोज, मतलब फ्रक्टोज ये पॉजिटिव टेस्ट देता है, दो मिनट के अंदर ही बता देता है, कलर दे देता है ये, ठीक है। रेड से ऑरेंज कलर देता है दो मिनट के अंदर, तो इसका मतलब फ्रक्टोज है, फ्रक्टोज ये टेस्ट देता है, ठीक है। बारफोर्ड टेस्ट की अगर हम बात करें तो कॉपर सल्फेट एसिटिक एसिड में मोनोसैकेराइड में रेड पीपीटी देता है, और आप जानते हो प्लस टू से प्लस वन की वजह से रेड पीपीटी आता है, ठीक है। प्लस टू से प्लस वन आता है तो रेड पीपीटी आता है। ये उसकी रिएक्शन है कि सी टू प्लस से सी टू बनता है, पहले ब्लू सॉल्यूशन होता है फिर रेड पीपीटी आ जाता है, ऐसा दिखता है, ठीक है, कुछ मिनटों के अंदर। अगर कुछ मिनटों के अंदर आ जाए तो मोनोसैकेराइड, तीन मिनट के बाद आता है तो डाइसैकेराइड, है ना। मतलब ये कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट है। ऐसे ही अमीनो एसिड के एक दो टेस्ट है। ब्यूरेट टेस्ट इसको बोलते हैं। प्रोटीन अपन ने टेस्ट ट्यूब में लिया, एनएओएच डाला इसमें और कॉपर सल्फेट डाल दिया अपन ने, ठीक है। वायलेट कलर इंडिकेट बताता है कि प्रोटीन है, ठीक है, वायलेट कलर बताता है कि प्रोटीन है। पेप्टाइड बॉन्ड आप जानते हैं क्या होता है, ऐसे अमीनो एसिड जिनके बीच में देखो यहां भी अल्फा अमीनो एसिड बन रहा हो और यहां भी अल्फा अमीनो एसिड बन रहा हो, बीच वाली लिंकेज होती है पेप्टाइड लिंकेज, ठीक है। तो वो ब्यूरेट के साथ बॉन्ड बना लेती है। अब यहां यह ध्यान रखना है कि एक्सेस कॉपर सल्फेट नहीं डालना है, क्योंकि उससे क्या होगा, ब्लू कलर दिखने लगेगा वॉयलेट की जगह। क्यों? क्योंकि कॉपर सल्फेट एक्सेस में डालोगे तो वो ब्लू कलर का होता है एक्वस मीडियम में, है ना। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि लिटिल अमाउंट, एक दो ड्रॉप ही कॉपर सल्फेट की डालें, ठीक है। और रिएक्शन में क्या होता है, जो कॉपर सल्फेट डालते हो ना तो सी you two plus क्या करता है, ये ब्यूरेट है, ये ब्यूरेट का स्ट्रक्चर है, है ना। तो ब्यूरेट में यहाँ एक्चुअल में एच होता है, एच निकल जाता है। तो ब्यूरेट का जो स्ट्रक्चर है वो ऐसा, और वो इसके साथ कॉम्प्लेक्स बना लेता है, ठीक है, वॉलेट कलर आता है इसमें।
अगला है ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट। ये एरोमेटिक अमीनो एसिड देते हैं ना, ऐसे अमीनो एसिड जो एरोमेटिक, ऐसे प्रोटीन जो अमीनो एसिड एरोमेटिक रखते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, हम एच एन ओ थ्री डालते हैं प्रोटीन में, व्हाइट पीपीटी बनता है, सॉल्यूशन को बॉइल कर लेते हैं तो येलो बन जाता है, और एन ए ओ एच डाल देते हैं इसमें, अल्कलाइन कर देते हैं इसमें, तो कलर चेंज हो जाता है, ठीक है, ऑरेंज कलर तक चला जाता है ये, ठीक है। व्हाइट पीपीटी से येलो, येलो से ऑरेंज। ज़ैंथोप्रोटिक टेस्ट स्पेसिफिक है ऐसे प्रोटीन के लिए जो एरोमेटिक अमीनो एसिड रखते हो। अब बताओ एरोमेटिक अमीनो एसिड वाला टायरोसिन, टायरोसिन अगर होगा तो ये टेस्ट दे देगा, ठीक है। तो कोई बड़ी बात नहीं, छोटे छोटे से टेस्ट हैं ये। निनहाइड्रिन टेस्ट की अगर हम बात करें, ठीक, तो वॉयलेट कलर बन जाता है, इस तरीके से दिखता है ना, वॉयलेट कलर बन जाता है ऐसे अमीनो एसिड जिसमें फ्री एन एच टू ग्रुप होता है, ठीक है। तो यहां से पानी निकाल दिया तो डबल बॉन्ड एन बना लिया इसमें, ठीक। प्रोलीन के केस में ये येलो ऑरेंज हो जाता है, ऐसा दिखता है, ठीक है। बाकी ये वॉयलेट कलर होता है जिसको रूमेंस पर्पल बोलते हैं, है ना, इस वॉयलेट को रूमेंस पर्पल बोलते हैं। एन एच टू होगा तो रूमेंस पर्पल बनेगा। प्रोलीन में टू डिग्री अमीन होता है, इसलिए ये वाला टेस्ट जो है वो येलो कलर दे देता है, ठीक है। <clears throat> सभी टाइप के प्रोटीन ये टेस्ट दे रहे हैं। एक लास्ट और है मिलन्स टेस्ट। मिलन्स रिएजेंट जो होता है वो होता है मर्क्यूरिक नाइट्रेट और मर्क्यूरस नाइट्रेट का कॉम्बिनेशन, पिंक कलर देता है प्रोटीन का सॉल्यूशन, तो वो मिलन्स टेस्ट होता है, ठीक है। तो ये कहानी है आपकी सिंपल सिंपल सी, ठीक है। अब मैंने ना इसमें एक काम और किया है जो आपको करना है, ठीक है, मैंने आपके लिए ऐड किया है इसमें। देखो, एक तो मैंने ये टेबल ऐड कर दी है कि आपको ये पता होना चाहिए सिन एडिशन कौन सा होता है, एंटी एडिशन कौन सा होता है, ठीक है। ये वाला सिमेट और कर्टियस छोड़ देना, सिलेबस में नहीं है।